हेलो दोस्तों, अगर आप Dream11 में स्मॉल लीग जीतना चाहते हैं तो ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप लोग Dream11 में स्मॉल लीग जीतना नहीं चाहते हैं तो इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं। Dream11 में स्मॉल लीग जीतने के लिए क्या करना पड़ेगा? हर कोई का नज़र रहता है कि हम Dream11 में ग्रैंड लीग जीत जाए। ग्रैंड लीग के अपेक्षा वो स्मॉल लीग भी नहीं जीत पाते हैं, वो हेड टू हेड लीग नहीं जीत पाते हैं और वो 3 मेंबर वाले लीग नहीं जीत पाते हैं और वो सोचता है कि मैं ग्रैंड लीग जीत जाऊंगा। मेरे दोस्तों, ग्रैंड लीग जीतने से पहले आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग खेलना होगा, उसे जीतना होगा, तब जाकर आप ग्रैंड लीग जीत पाओगे, अन्यथा ग्रैंड लीग नहीं जीत पाओगे। स्मॉल लीग जीतने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप लोग जान लीजिए स्मॉल लीग किसे कहते हैं। स्मॉल लीग वो लीग होता है जो कि 5 लाख से नीचे की होता है, उसे स्मॉल लीग के अंतर्गत माना जाता है। 2 लाख वाले लीग स्मॉल लीग, 3.5 लाख वाले स्मॉल लीग, 1 लाख वाले, ये सब जितना लीग है ये सब स्मॉल लीग के अंतर्गत आता है। लेकिन आप लोग को स्मॉल लीग जीतने से पहले आप लोग को फोकस कहाँ पर आता है, वो रहता है ग्रैंड लीग पर। वो आप लोग का फोकस रहता है ये वाले ग्रैंड लीग पर। लेकिन आप लोग खुद जानते हैं किसी भी सीढ़ी पर चढ़ने के लिए आपको प्रथम सीढ़ी पर तय करना पड़ेगा, तब जाकर दूसरी, तब जाकर तीसरी, इस तरह से आपको तय करना पड़ेगा। अगर आप लोग ज़्यादा छलांग लगाने के चक्कर में रहेंगे तो आप गिर भी सकते हैं, आपका नुकसान भी हो सकता है, आपका जो एंट्री फीस लगाए हैं वो भी डूब सकता है। लेकिन आप लोग स्मॉल लीग के अपेक्षा ग्रैंड लीग पर फोकस देते हैं तो कोई बात नहीं है। आपको इस वीडियो के माध्यम से ग्रैंड लीग का भी टिप्स बताऊंगा, स्मॉल लीग का भी टिप्स बताऊंगा। सबसे पहले आप लोग एंट्री फीस बचाना सीखिए। अगर आप लोग एंट्री फीस बचा लेते हैं तो आप लोग स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग आप लोग को जीतने के लिए मुट्ठी में आ जाएगा। आखिर नहीं हो रहा है। सबसे पहले मैं जानता हूं एंट्री फीस बताना हर किसी को आ गया है, लेकिन एंट्री फीस के बचाने के साथ साथ वो स्मॉल लीग का टिप्स एंड ट्रिक भूल जाते हैं। स्मॉल लीग का टिप्स एंड ट्रिक कैसे क्या करना है ये मैं बताऊंगा। स्मॉल लीग के टिप्स एंड ट्रिक के लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा मैं इस वीडियो के माध्यम से पॉइंट पर आते हैं।
कहते हैं नहीं करते हैं जो Dream11 में टीम क्रिएट करने वक्त वो आप लोग स्मॉल लीग इसलिए नहीं जीत पाते हैं क्योंकि आप लोग स्मॉल लीग के जगह और हेड टू हेड वाले लीग लगा लेते हैं या 3 मेंबर वाले लीग लगा लेते हैं, जिसके कारण आप लोग को स्मॉल लीग नहीं जीतने का कारण यही है। अब बताइए हेड टू हेड लीग वाले प्लेयर कौन होता है, 3 मेंबर वाले प्लेयर कौन होता है। इस डिफेंस और तुलना बहुत है, लेकिन आप लोग डिफेंस और तुलना के भूल जाते हैं। आप लोग करेक्ट टीम पर क्लिक करते हैं और आप लोग का सिलेक्शन परसेंट हाई वाले, जैसे यहाँ पर MS Dhoni को, ये इसे लेने से आप लोग सिर्फ ग्रैंड लीग नहीं जीत पाएंगे, आप लोग स्मॉल भी लीग नहीं जीत पाएंगे। आप लोग जीत पाएंगे 3 मेंबर वाले लीग। वो 3 मेंबर वाले लीग आपको जीतने के लिए ये चलेगा तब जाकर जीत सकते हो, अन्यथा नहीं। 3 मेंबर वाले लोग हेड टू हेड लीग ये लीग जीत सकते हैं। ये लीग जीतने के लिए तो आप इस प्रकार से टीम क्रिएट कर कर जीत सकते हैं, लेकिन आप लोग को ग्रैंड लीग जीतना है या स्मॉल लीग जीतना है तो आप लोग इस प्रकार से टीम बना लेते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोग जब टीम क्रिएट करते हैं ग्रैंड लीग या हेड टू हेड लीग का, यहाँ पर आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट देखना होगा। पिच रिपोर्ट देखने के बाद देखिए यहाँ पर पिच रिपोर्ट बैलेंस पिच है, गुड फॉर पेसर है, एवरेज स्कोर इतना है, ये सब देख लेते हैं। और मैंने चेन्नई स्टेडियम में जो खेला जाएगा, स्टेडियम चेन्नई में, चेन्नई का ग्राउंड भी आप लोग देख लिए हैं। और यहाँ पर हाई स्कोर कितना बनता है, लो स्कोर कितना बनता है, ये सब आप लोग को अच्छी तरह से मालूम हो जाता है। आप लोग अच्छी तरह से मालूम कर लेते हैं। उनके बावजूद भी आप टीम क्रिएट सही प्रकार से नहीं कर पाते हैं। टीम क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर बैलेंस पिच है, तो बैलेंस पिच में आप लोग ज़्यादातर बॉलर को नहीं ले पाते हैं और ज़्यादातर बैट्समैन को ले लेते हैं, जिसके कारण आपको एंट्री फीस डूब जाते हैं। सबसे पहले देखिए बॉलर को लेने से पहले यहाँ पर साधु ठाकुर एक अनुभवी और एक्सपीरियंस है, अपनी टीम में बैलेंस पिच है, तो ये बात ज़रूरी नहीं है कि बॉलर या बैट्समैन ही अच्छे परफॉर्म करेगा, बॉलर भी विकेट ले सकता है। यहाँ पर मैं साधु ठाकुर को लिया हूँ। साधु ठाकुर को लेने के बाद मैं तीसरा का सिलेक्शन परसेंट कम है, इसे लिया हूँ। अरुण जी का लाइनअप में नाम शामिल है, अच्छे खासे है, इसे ले लिए हैं। इसे लेने के बाद देखिए टिप या अरदीप सिंह अच्छे खासे हैं, इसे ले लिए हैं। इसे लेने के बाद देखिए चारों का चारों डर्म कार्ड बॉलर हो गया है, इसे लोग कम लेकर जाएगा। इसे लेने के बाद देखिए अब चार बॉलर ले लिए हैं जो रिक्सी हुआ। अब ग्लेन मैक्सवेल को ले लिए हैं। ग्लेन मैक्सवेल को लेने के बाद मोइन अली को ले लिए हैं। मोइन अली को लेने के बाद देखिए <clears throat> आप लोग मोइन अली को लेने के बाद अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विराट कोहली को लेने के बाद देखिए विराट कोहली और विराट कोहली का सिलेक्शन परसेंट हाई है और विराट कोहली और यहाँ पर डिप्लोसी, इन दोनों में से आप लोग किसी को भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर डिप्लोसी को आप रख सकते हैं और डिप्लोसी को लेने के बाद देखिए किसी और को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। डिप्लोसी को नहीं लेना चाहते हैं तो आप लोग किसी और को ट्राई कर सकते हैं और जिनका सिलेक्शन परसेंट रहा है उसे नहीं। यहाँ पर विराट कोहली और डिप्लोसी, इन दोनों में से आप लोग को एक ट्राई करना है। अगर दोनों चल गया तो फिर भी आपको कंपटीशन लो होगा, अगर दोनों में से एक फ्लॉप्स हुआ है तो फिर भी कंपटीशन लो होगा। मैं विराट कोहली को अभी फ्लॉप्स कर कर डिप्लोसी को अपने टीम में शामिल कर रहा हूँ और डी मेस्टन को। यहाँ पर बड़े बड़े प्लेयर को मैं ड्रॉप कर दिया हूँ, जो है ऋतुराज गवास्कर, विराट कोहली, ये दोनों बड़े बड़े प्लेयर है। जब तक आप लोग स्मॉल लीग जीतोगे तो बड़े बड़े प्लेयर को आप लोग को ड्रॉप करना पड़ेगा, तब जाकर आप लोग स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग जो भी जीतना है जीत सकते हैं। उसके बाद देखिए दिनेश कार्तिक को मैं अपने टीम में पिक किया हूँ। दिनेश कार्तिक को लेने के बाद देखिए ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में रविंद्र जडेजा और कोलमन ग्रीन को आप ले सकते हैं। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए नेक्स्ट करने के बाद कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आप लोग ग्रैंड लीग के जगह या स्मॉल लीग के जगह हेड टू हेड वाले लीग को दे देते हैं। आप लोग अगर आप लोग सेफ कैप्टन देंगे जैसे ग्लेन मैक्सवेल को और वाइस कैप्टन किसी को सेफ प्लेयर को देंगे तो आप लोग को वो टीम हो गया ग्रैंड लीग वाले नहीं, स्मॉल लीग या हेड टू हेड लीग वाले। आप लोग को स्मॉल लीग जीतना है तो स्मॉल लीग जीतने के लिए एक कैप्टनसी रिक्सी देना है, कैप्टनसी महेंद्र तीक्ष्णा को देना है, वाइस कैप्टनसी के रूप में ग्लेन मैक्सवेल को दे सकते हैं। और सेव टीम कर दीजिएगा। सेव टीम करने के बाद देखिए आप लोग को टीम ये जो है ये स्मॉल लीग का टीम बन जाएगा। और अगर आप लोग इस तरह से टीम बनाते हैं तो आपको 100% स्मॉल लीग जीत पाएंगे। और इसमें देखिए मेरे डर्म कार्ड सारे के सारे बॉलर है, मोइन अली है, 5 बॉलर डर्म कार्ड हो गया है। आप भी जानते हो स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग जो भी लीग जीतते हैं वो <clears throat> कम सिलेक्शन परसेंट वाले प्लेयर ही जिताता है। और मैंने दिनेश कार्तिक को भी लिया हूँ, यानी 6 प्लेयर मैंने डर्म कार्ड रिस्क लिया हूँ। अगर ये चल गया तो ठीक है, नहीं चला तो फिर भी ठीक है, मेरा तो एंट्री फीस आराम से वापस आ जाएगा। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।